नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस channel health tips and tips में। आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाली हूँ कि अगर आपका प्रेगनेंसी का फर्स्ट Trimester हो चुका है, आप प्रेगनेंसी के सेकंड Trimester में हैं, तो कई बार आप बहुत ज़्यादा चिंतित हो जाती हैं ये सोच के कि क्या मेरी प्रेगनेंसी सही चल रही है या नहीं चल रही है, क्योंकि महिलाओं को प्रेगनेंसी के सेकंड Trimester में ये महसूस ही नहीं हो पाता है कि वो माँ बनने वाली है और ऐसे में उन्हें अपने से ज़्यादा चिंता अपने गर्भ में शिशु की होने लगती है कि क्या गर्भ में मेरा शिशु सही है या नहीं। तो ये सारी बातें जानने के लिए आज इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताने वाली हूँ। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों क्या होता है कि प्रेगनेंसी का जो फर्स्ट Trimester होता है उसमें गर्भवती महिलाओं को बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो जाती है, जैसे कि थकान लगना, सिर दर्द होना, उल्टी, मितली की, मॉर्निंग सिकनेस की प्रॉब्लम, बार बार पेशाब आना और साथ ही ब्रेस्ट में बहुत ज़्यादा पेन होना, सूजन होना। और जैसे जैसे प्रेगनेंसी का फर्स्ट Trimester जाता है, प्रेगनेंसी का सेकंड सेकंड Trimester लगने लग जाता है, चौथा महीना आपको शुरू हो जाता है, तो ये सारी जो चीज़ें होती हैं, कॉम्प्लिकेशंस होती हैं, जो ये समस्याएं होती हैं जो कि बहुत ज़्यादा कॉमन होती हैं, ये सारी समस्याएं धीरे धीरे कम होने लगती हैं और ऐसे में महिलाएं जो हैं थोड़ा सा रिलैक्स फील करती हैं। तो इस दौरान होता क्या है कि उन्हें कुछ समझ ही नहीं आता है, क्योंकि उनका बेबी बम्प दिखाई नहीं देता है इस टाइम तक, तो वो समझती हैं कि यार क्या मेरी प्रेगनेंसी में मुझे कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है, क्या मेरी प्रेगनेंसी बिल्कुल सही चल रही है। तो ऐसे में दोस्तों प्रेगनेंसी का जो बारहवां तेरहवां हफ्ता होता है, इस दौरान तक आपके गर्भ में शिशु काफी हद तक अपना आकार ले चुका होता है। उसके जो सभी जरूरी अंग होते हैं जैसे कि दिल, यकृत और गुर्दे इत्यादि सभी की रचना हो चुकी होती है और कुछ अंग तो इस दौरान काम करना शुरू भी कर देते हैं। लेकिन शिशु का जो आकार होता है वो बहुत ही ज्यादा कम होता है। इतना छोटा सा शिशु होता है कि आपको अभी भी फील नहीं होगा कि आपके गर्भ में एक नन्हा सा जीव पल रहा है। जैसे जैसे प्रेगनेंसी आगे बढ़ती है, प्रेगनेंसी का पांचवा महीना कंप्लीट हो रहा होता है या फिर छठवां महीना लग रहा होता है जो कि थर्ड Trimester स्टार्ट होने का होता है, उस टाइम पे ही आपके गर्भ में शिशु जो है हलचल करना शुरू करता है। इससे पहले तक गर्भ में शिशु हलचल नहीं कर रहा होता है। तो अगर आप बिल्कुल स्वस्थ फील कर रही हैं, अगर आपको लगता है कि आपको किसी भी तरीके की कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं हो रही है, तो आपकी प्रेगनेंसी बिल्कुल हेल्दी होती है। लेकिन दोस्तों ऐसा भी हो सकता है कि इस दौरान आपको हल्की फुल्की स्पॉटिंग हो जाए या फिर आपको ब्राउन डिस्चार्ज बहुत ज़्यादा होने लग जाए, आपके पेट में अचानक से दर्द होने लग जाए, तो आपको ऐसे में बिल्कुल सतर्क हो जाना है, क्योंकि ऐसे में आपकी प्रेगनेंसी कहीं ना कहीं गड़बड़ा सकती है। प्रेगनेंसी की पहली तिमाही में आपका पहला अल्ट्रासाउंड हो जाता है, जिससे आपको काफ़ी हद तक आइडिया हो जाएगा कि आपकी प्रेगनेंसी बिल्कुल हेल्दी चल रही है। लेकिन हो सकता है कि इसी के बीच में आपको रक्तस्राव इत्यादि की समस्या हो जाए, अचानक से पेट में दर्द इत्यादि हो जाए, तो हो सकता है कि आपको कुछ गड़बड़ी हो, तो इस चीज़ का आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। ऐसे लक्षण अगर आपको दिखते हैं, समझ में आते हैं, तो आप तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। लेकिन दोस्तों इसके अलावा एक और कंडीशन हो जाती है, कभी-कभी क्या होता है कि कोई भी ऐसे लक्षण दिखाई नहीं देते हैं कि आपकी प्रेगनेंसी में कोई गड़बड़ी है, और ऐसे में दोस्तों होता क्या है कि आपका जो है वो मिस्ड अबॉर्शन हो जाता है, जो कि आपको बिल्कुल पता ही नहीं चल पाता है। इसका पता करने के लिए आपको आपकी प्रसव पूर्व नियमित जांच के दौरान या फिर छः से लेके आठ सप्ताह में होने वाले पहले स्कैन में चल सकता है। और दोस्तों जैसे कि आजकल की लाइफस्टाइल महिलाओं की है, खान-पान है या फिर अल्कोहल का सेवन इत्यादि करना है, इस वजह से भी इस तरीके की मिस्ड अबॉर्शन की शिकायत या फिर खतरा महिलाओं को हो जाता है, जिसे कि चूका हुआ गर्भपात कह सकते हैं या डिलेड मिसकैरेज कहा जाता है। तो इसलिए डॉक्टर से नियमित जांच करवाते रहें और अपना अल्ट्रासाउंड टाइम पर ज़रूर करवाएं। लेकिन दोस्तों जैसे जैसे प्रेगनेंसी बढ़ती है, गर्भ में शिशु का विकास भी होने लगता है, महिलाएं थोड़ा सा तंदुरुस्त होने लग जाती हैं, उनके कपड़े उन्हें टाइट होने लग जाते हैं, कमर के आसपास जो है कपड़े तंग होने लग जाते हैं। तो सोलहवें हफ्ते से या फिर सत्रह सत्रहवें हफ्ते से आपको इस तरीके के चेंजेस अपने बॉडी में दिखाई देंगे। और इतना ही नहीं दोस्तों, इस दौरान आपको आपके नाभि के ठीक नीचे थोड़ा सा उभार दिखना भी शुरू हो जाएगा। तो ये कुछ कंडीशंस हैं जिससे आप थोड़ा सा आइडिया लगा लेंगे कि आपकी जो Garbhavastha है बिल्कुल सुरक्षित चल रही है। और जैसे जैसे प्रेगनेंसी और आगे बढ़ेगी, आपका अठारहवां या फिर बीसवां हफ्ता शुरू होगा, इस दौरान गर्भ में शिशु हलचल करना शुरू कर देता है। तो गर्भ में जब पहली बार शिशु हलचल करता है तो आपको ऐसा महसूस होगा जैसे हल्की सी फड़फड़ाहट हो रही है आपके पेट में। तो गैस बनने जैसी जो फीलिंग आप महसूस करती हैं अपने पेट में कई बार, तो इस तरीके की फड़फड़ाहट आपको महसूस होगी। क्योंकि प्रेगनेंसी का जो सेकंड Trimester होता है ये आपकी प्रेगनेंसी का सबसे ज़्यादा सुहाना दौर होता है। इस दौरान महिलाओं को कॉम्प्लिकेशंस बहुत ही कम होती है। प्रेगनेंसी के फर्स्ट Trimester में कॉम्प्लिकेशंस रहती है और थर्ड Trimester में क्योंकि आपका वजन बढ़ता है, गर्भाशय बढ़ता है, गर्भ में शिशु का आकार बढ़ता है और साथ ही आप में बहुत सारे चेंजेस भी होना शुरू हो जाते हैं। तो ऐसे में दोस्तों प्रेगनेंसी के सेकंड Trimester को आप इंजॉय करिए। अगर आपको कोई कॉम्प्लिकेशंस को लक्षण दिखाई दे रहे हैं ऐसे कि जो आपको लगता है कि आपके शरीर में, आपके गर्भ में, शिशु में कोई गड़बड़ी पैदा कर सकते हैं, गड़बड़ी आपको लगती है तो आप इसके लिए तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करिए। तो ये थी जानकारी दोस्तों कि प्रेगनेंसी के सेकंड Trimester में आप अगर ये महसूस नहीं कर रही हैं कि आप माँ बन रही हैं, आप बिल्कुल नॉर्मल फील कर रही हैं, तो क्या-क्या कंडीशन हो सकती है और कैसे-कैसे प्रेगनेंसी आगे बढ़ती है। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर करिएगा और हमारे इस channel health tips and tips में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि यहाँ पे मैं आपके लिए प्रेगनेंसी रिलेटेड वीडियोस लाती रहती हूँ ताकि आपको आपकी प्रेगनेंसी में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिले। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, फिर मिलूंगी आपसे नई वीडियो में। Till then stay happy, stay healthy.